स्टूडेंट्स गुड मॉर्निंग चलिए आज हम हिंदी सब्जेक्ट में स्वर और उनकी मात्राओं के बारे में पढ़ेंगे और आज इनकी स्वर और मात्राओं से मिलके बारहखड़ी बनाएँगे। ओके तो आज के हमारे टॉपिक स्वर, व्यंजन और उनकी मात्राएँ हैं। ठीक है? हमने कल के वीडियो में आप लोगों को स्वर पढ़ाया था और व्यंजन बताए थे, मीन्स वर्णमाला पढ़ाई थी। वर्णमाला में हमने स्वर और व्यंजन उसके दो भेद बताए थे और स्वर कितने बताए थे? स्वर होते हैं ग्यारह और व्यंजन होते हैं तैंतीस। उसके अलावा हमने बताया जो स्वर में अम और आहा होता है वो क्या कहलाता है? अयोगवाह कहलाता है। अम जो होता है वो अनुस्वर होता है, अनुना, अनुस्वर होता है और आहा जो होता है वो विसर्ग में आता है। तो ये दोनों क्या है? अयोगवाह है। ठीक है, अब हमने जैसे व्यंजन में पढ़ा था, व्यंजन में हमने का से हा तक अक्षर पढ़े थे और वो कितने थे? तैतीस थे और छात्रा ज्ञा जो था वो क्या थे? चार संयुक्त व्यंजन कहलाते थे। ठीक है, अब हम पढ़ेंगे स्वर और उनकी मात्राएँ। एक बार हम एक फिर से रिवाइज करेंगे। यहाँ हमने पूरे स्वर लिखे हैं, अभी हमने अयोगवाह अलग नहीं किया है, ये हमारे पूरे स्वर हैं। अब इन, क्योंकि जो मात्राएँ होती हैं वो पूरे में आती हैं। चलिए पढ़ेंगे अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, री, ए, ऐ, ओ, औ, अम, आहा। ठीक है, अब इनके साथ इनकी मात्राओं को लिखेंगे। आ की कोई मात्रा नहीं होती है। आ बड़ा आ है ना, मतलब मुंह खुल रहा है तो इसकी कौन सी मात्रा होती है? ये मात्रा होती है आ। ई, ई तो इसको क्या पढ़ेंगे? छुटी ई की मात्रा, छुटी की मात्रा। तो इसकी मात्रा कैसे रहती है? इस तरह ऐसे रहती है, छुटी की मात्रा। अब ये क्या है? ई, तो इसको जब हम पढ़ेंगे तो बड़ी ई, क्या पढ़ेंगे इसको? बड़ी ई की मात्रा। ठीक है, उसी तरह से यहाँ पढ़ेंगे हम उ, तो ये क्या है? छुटू, छुटू, उ आ रहा है ना, छुटू की मात्रा, छुटू की मात्रा। ये है ऊ, तो बड़ू की मात्रा। ओके, इस तरह से ही क्या है? बड़ू की मात्रा। अब ये क्या है? री, तो इसकी मात्रा कैसी होती है? ये रहती है री की मात्रा। अब यहाँ पर क्या है? ए, तो ए की मात्रा में एक डंडी आती है ऊपर, ए की मात्रा। अब ये है आई, तो इसको हम एक मात्रा रहती है, इसके साथ हम दो मात्रा जोड़ देते हैं, एक और मात्रा। ये क्या हो गई? आई की मात्रा। क्या हो गई ये? आई की मात्रा, ए आई, ए आई। अब इसी तरह से यहाँ आते हैं, ये कौन सी मात्रा है? ओ। तो इसकी क्या मात्रा होगी? एक डंडी खींचेंगे, ऊपर से एक मात्रा लगा देंगे, क्या हो गई? ओ की मात्रा। उसी तरह से औ की मात्रा में ये भी एक डंडी खींचेंगे, इसमें हम डबल मात्रा लगाएंगे, तो ये क्या हो गई हमारी? औ की मात्रा हो गई। अब इसी तरह से अम, तो अम में हम क्या करेंगे? ऐसे डंडी खींचेंगे और ऊपर बिंदी लगा देंगे, ये क्या हो गई? अम की मात्रा। इसी तरह से आहा की मात्रा में हम पीछे की तरह बिंदी लगाएंगे, तो ये कौन सी मात्रा हो गई हमारी? आहा की मात्रा हो गई। तो स्वर से क्या बनी? उनकी मात्राएं भी बनी हैं। अब मात्राओं के साथ अगर हम व्यंजन को जोड़ें, जैसे क लिखते ना क, फिर उसको अगर आगे हम जोड़ेंगे तो क, का, की, की, कु, कू, उ, की, की, कु, कू, री। री की कोई मात्रा नहीं होती का में, है ना। फिर के, कै, को, कौ, कम, कहा। इस तरह से व्यंजन के साथ हम बारहखडी को यहाँ पर प्रैक्टिस करते हैं, ठीक है। जैसे यहाँ हम लिखेंगे का, का की बारहखडी, खा की बारहखडी, गा की बारहखडी और घा की बारहखडी। हम चार बारहखडी बताते हैं, बाकी हम आप लोगों को होमवर्क देंगे कि आप लोग किस तरह से बारहखडी को करके लेके आएंगे, ठीक है। अब जैसे यहाँ पर हम का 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 लिख देते हैं, ठीक है, ये का। अब इसके साथ हमने का जोड़ा तो आ की मात्रा जोड़ा तो का, छोटी की मात्रा जोड़ेंगे तो की, की, बड़ी की मात्रा जोड़ेंगे तो की, फिर कु, का में छोटू की मात्रा कु, का में बड़ू की मात्रा कु, का में ए की मात्रा के, का में आई की मात्रा कई, का में ओ की मात्रा को, का में औ की मात्रा कौ, का में अम की मात्रा कम और का में आहा की मात्रा कहा।
तो देखिए, व्यंजन के साथ हमने मात्राओं को जोड़ा तो इनके उच्चारण में भी अंतर आया। जैसे का का, की की, कु कु, के, कै, को, कौ, कम, कहा, है ना। इसी तरह से खा की भी करके देखेंगे। खा, ये आ की मात्रा आ रही क, खा, ग, तो अब खा खा, खी खी, खु खू, खे, खै, खो खो, खम, खा। देखिए इस तरह से, है ना। इस तरह से गा की करके देखते हैं। गा गा, गी गी, गु गु, गे, गए, गो, गौ, गम, गाहा। इस तरह से, इस तरह से घा की देख लेते हैं। घा घा, घी घी, घु घू, घे, घै, घो घौ, घम, घा। इस तरह से देखिए, है ना। ये हमने क्या लिखे हैं, स्वर से मात्राएं बनी हैं, मात्राओं से, मात्राओं के साथ हमने व्यंजन लिखा और व्यंजन को हम मात्राओं के साथ बारहखडी को लिखा है। ठीक है, तो इसी तरह से आप आगे की बारहखडी पूरे डा तक की बारहखडी, आप हा तक की बारहखडी पूरे लिखेंगे। इसके बाद हम कल की वीडियो में आप लोगों को अक्षरों का ज्ञान बताएंगे, दो अक्षरों तीन अक्षरों का ज्ञान। ओके, तो चलिए आज के लिए इतना ही है। कल की वीडियो में आगे हम देखेंगे।